Hi honey bees welcome to coffee bee so Bigg Boss पे तो मुझे रिएक्शन देने का मन ही नहीं कर रहा था। देख रही हूँ मैं स्किप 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 कर करके देखती हूँ वीकेंड का वार खाली कभी कभी देख लेती हूँ। वो भी दो तीन कंटेस्टेंट जो कि मुझे पसंद है उनकी वजह से। ये सीज़न फॉलो ना करने का रीज़न है ये दो बीवी वाला यूट्यूबर जो कि मुझे कतई बर्दाश्त नहीं है। ना ही मैं उसके व्लॉग्स कभी देखती हूँ, मैंने उसको ब्लॉक कर रखा है भाई कि भाई इसको मुझे रिकमेंड मे, मेरे फीड लिस्ट में भी नहीं आना चाहिए। इनफैक्ट इंस्टाग्राम पे भी मैंने वो वर्ड्स ही ब्लॉक कर दिए पूरे फैमिली के you know दोनों बीवियों का नाम भी मैंने ब्लॉक कर रखा है इस आदमी का भी ताकि ऐसी मुझे कोई पोस्ट ही ना दिखे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एल्गोरिदम जो है वो हमारे बस में नहीं है फिर भी दिख ही जाती है ऐसी जो है दो तीन पोस्ट। तो आज मैंने दो तीन रील्स ऐसी देखी जिसे देखकर मेरा खून खोलने लगा सच में। ऐसा कभी कभी होता है कि मुझे बहुत गुस्सा आता है कि हम कहाँ जा रहे भाई, कैसे लोगों को ग्लोरीफाई कर रहे हैं भाई। और स्पेशली ये शो जो कि नेशनल टेलीविज़न पे आता है, इनका तो स्टैंडर्ड ही एकदम गिर गया। कैसे लोगों को ला रहा है ना। और you know जो शो के मेकर्स और होस्ट तो भाई आ, ये प्राउडली बोलते हैं कि भाई वो तो पास्ट के केसेस है, वो थोड़ी मैटर करते हैं। मतलब पास्ट में किसी ने कुछ भी कर दिया वो मैटर नहीं करता है। अगर वो जो है उसके अच्छे खासे व्यूज़ है, आपके जो है शो को रिच मिलेगी। वाह वाह वाह, तालियां बजनी चाहिए ऐसे लोगों के लिए सच में। हद होती है भाई, पैसों के आगे सब लोग पागल हो गए, उनको कुछ लेना देना नहीं है कि कैसा इंसान है, इसने क्या कर रखा है, इसमें कितने सारे केसेस है, कुछ मैटर नहीं करता, कुछ भी मैटर नहीं करता, बस हमारा फ़ायदा है, हमारा अपना फ़ायदा बनता, भाड़ में जाए जनता। अब जो है मैं देखती हूँ ना, एक बिग बॉस को लेकर ग्रुप बना हुआ है, ठीक है, मैं भी वहाँ पे एक्टिव थी। मैंने जब से ऐसी पोस्ट देखना शुरू किया ना कि भाई अब मुझे ये पसंद आने लगा है, मैंने उस ग्रुप को ही छोड़ दिया, क्योंकि भाई कहाँ जा रहे हो लोग, ऐसे आदमी को पसंद कर रहे हैं। मैं वहाँ पे ना, मैं शो जब देखती थी, मैं तो लाइव फीड देखकर भी वहाँ डिस्कस करती थी कि ऐसा ऐसा है, लेकिन जब से इस आदमी की तारीफ करना उन लोगों ने शुरू किया ना, मैंने छोड़ दिया भाई, भाड़ में जाओ तुम सब लोग, अगर तुम्हें ये पसंद है तो भाड़ में गया तुम सबका ग्रुप। अच्छा, सबसे मज़ेदार बात क्या है बताएं, विक्टिम दिखाया जा रहा है महान पायल जी को। पायल जी विक्टिम है, पायल जी तो बेचारी बेचारी है, उसके ऊपर तो बहुत अत्याचार हुआ है। अत्याचार हुआ है उस पर? बिल्कुल नहीं। वो औरत जो है वो भाई फाइनेंशियली इस पर डिपेंडेंट नहीं थी। अगर वो भाई एक डिग्निटी मेंटेन करती कि भाई नहीं मुझे नहीं रहना है, मैं दूसरी औरत को बर्दाश्त नहीं करूंगी, है ऐसा बोल सकती थी ना। लेकिन क्या करा, उसको भी पता है कि ऐशो आराम यहीं पे मिलेगा, ज़्यादा हम पैसे कहाँ से कमाएंगे, दो बीवी वाला है, किसी की दो बीवी है ही नहीं, तो हम ये जो है ऐसा चैनल बनाते हैं, नाटक करते हैं, एक हंसी खुशी वाला माहौल जो है सबको दिखाते हैं, तभी जो है अच्छे खासे पैसे आएंगे। उसको भी लालच थी, उसको कुछ लेना देना नहीं है कि पति की जो है दो पत्नियां हो कि दस पत्नियां, उसको बस ये था कि भाई मुझे ऐशो आराम मिलना चाहिए। और दूसरी बात, पायल जी कौन सी दूध की धुली है? एक जो इसके पति का ना एक वीडियो है, आपको इजीली मिल जाएगा, जहाँ पे टंकी पे चढ़ गया है, साफ साफ बोल रहा है कि मेरी बीवी तो राहुल नाम के लड़के के साथ भाग गई है। इतने तो ये लोग साफ सुथरे हैं, देखो ये लोग ये लोग दूसरों को जज करते हैं, स्पेशली वो बड़े मुंह वाला आदमी, राक्षसी आदमी, वो बोलता है कि तुमने कभी नेजी के रैप सुने हैं, तुमने कभी सना मकबूल के जो है शो देखा है? जी हाँ, मैंने देखा है। इस प्यार को क्या नाम दूँ, बहुत सारे उसके शोज मैंने देखे। नेजी जो है उसको भी गली बॉय उसी पे बनी है, मुझे पता है। रणवीर शौरी के भी जो है मैंने मूवीज में उसको देखा है। तो उन लोगों ने अपनी मेहनत से किया। इनफैक्ट कटारिया भी कटारिया भी वो प्रैंक्स पहले करता था, एलविश का दोस्त तो वो बाद में बना 2020 के बाद। तुमसे तो ज्यादा ही मेहनत करी और सही सही तरीके से की है, ठीक है, किसी ने गलत नहीं किया। और तुमने क्या किया है भाई, तुम किस मुंह से बोल रहे? तुमने मेहनत करी है? दो दो बीवी और पाँच छह बच्चे पैदा करना कोई मेहनत नहीं होती है। बीवियों को जिम के जो है आउटफिट पहनाकर उसको जो है ऐसे मतलब ऐसे जानबूझ के थंबनेल ऐड करना जिससे लस्टी ऑडियंस आए, उसे मेहनत करना नहीं कहते मिस्टर मलिक। और क्या बोलता है कि मैंने जो है अपना नाम जो है इसीलिए बदला क्योंकि मुझे पसंद नहीं था। अच्छा, तुझे नाम पसंद नहीं था, मैंने ऐसा कोई इंसान नहीं देखा जिससे अपना सरनेम भी पसंद ना हो। मतलब सरनेम जो है वो भाई वो तो पूर्वजों का होता है, बाप दादा यही जो है सरनेम चला आता रहता है। नाम नहीं पसंद आए, चलो मुझे मेरा नाम पसंद नहीं है, ठीक है, तो मैंने अपना नाम बदल दिया। क्या मैं अपना सरनेम भी बदल दूंगी? बिल्कुल नहीं। और अपने आप को armaan malik द सिंगर के साथ कंपेयर कर रहे थे, भाई वो बच्चा है और तेरे से तो लाख गुना अच्छा है वो, ठीक है। पहली बार जब मैंने इस आदमी के बारे में सुना था ना armaan malik, जब मेरी बहन ने बोला था कि यार armaan malik ने दो शादी कर ली, मैं बोला हो ही नहीं सकता, उसकी तो पहली भी शादी नहीं हुई तो दूसरी कैसे हो गई। वो ये बात मैं कर रही हूँ 2023 की, जब मैं इसको जानती नहीं थी कि ये कौन है। तो मुझे लगा कि भाई वो तो सिंगर है, अब जानते हैं भाई उसको, तेरे से पहले से वो जानते। तू बोला ना कि मैं ज़्यादा फेमस हूँ, उसे कौन जानता है। अबे डॉक्टर झटका, तेरे से ज़्यादा लोग जानते हैं और उसने अपनी मेहनत के बलबूते पे अपना नाम बनाया है, नाम बदल कर नहीं। तुझे अच्छे से पता है कि वो सीधे साधे लड़के का नाम है, उसका ही सरनेम है, मैं ये नाम रख लेता हूँ, लोग कंफ्यूज होंगे, उसी बहाने मुझे फेम मिलेगी। अरे स्टार्टिंग में तू क्या करता था हमें नहीं पता है। दोनों बीवियाँ लड़ती थी कि भाई ये जो है गलत कर दिया वगैरह वगैरह, दोनों बीवियाँ की बैक साइड तू दिखाता था, थंबनेल में भी इनफैक्ट अभी भी जो है तेरे यूट्यूब प्रोफाइल पिक्चर में भी वही है। तो ये सब तो तू करता था, बीवियों को ऑब्जेक्टिफाई करता था, है ना। और तू बोल रहा है कि मेहनत करी है हमने, बहुत मेहनत करी है। अरे खाक मेहनत करी है। हाँ मेहनत तूने करी है चार पांच बच्चे पैदा करने में, इंडिया की पॉपुलेशन बढ़ाने में। ये तो हर कोई कर लेता है, ये तो गली जो भिखारी होता है वो भी कर देता है, दस दस बच्चे पैदा कर देता है, तो ये कोई मेहनत होती है? मांगता तो फिर भी भी। और रोस्टर का मुझे समझ नहीं आता वैसे भाई, वो हार्मलेस जो रील बनाते बेचारे, उनको क्रिंज बोलेंगे, उनको ये वो वो कि तुम्हारा ये तुम्हारा वो। यहाँ पर मुंह में जो है भाई मग भर लिए सबने, ऐसा लग रहा है कि मुंह में रुई ठूस ली है सब लोगों ने। इसके बारे में कोई कुछ नहीं बोलेगा बेचारे हार्मलेस जो रीलर्स रहते हैं, जो अपने you know try करते हैं कि कहीं ना कहीं अपना चैनल बना ले, कहीं अपने पेज को जो है वो ग्रो कर ले, उनको ये लोग नहीं बढ़ने देंगे, उनके जो है ये कॉन्फिडेंस को डाउन करने में पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन ऐसे प्रॉब्लमेटिक आदमी के लिए एक शब्द नहीं निकलता।
सही है भाई इनका भी। मैं यहाँ पे तारीफ करूंगी samrat bhai की, दीप की, कि उन्होंने आवाज़ उठाई, इस आदमी को गलत बोला, लेकिन दो तीन और रोस्टर्स है जो कि बाकियों को तो गालियाँ देंगे, उनकी ऐसी की तैसी कर देंगे, लेकिन ऐसे आदमी के लिए उनकी आवाज़ नहीं निकलेगी। धूल है तुम सब पर, धूल है। यहाँ पर एक और बात मैं करूंगी समाज सेवक हमारे dhruv rathee भैया की। वैसे तो वो एलविश के पीछे पड़ गए, एलविश की मैं कोई फ़ैन नहीं हूँ, ना ही मैं जो उसके स्टेटमेंट को सपोर्ट करती हूँ, बट जो dhruv rathee भैया जो कि अपने आप को एजुकेटेड बोलते हैं और एलविश पे दो वीडियो बना डाली, उनसे एक वीडियो नहीं बन पा रही है कि भाई ऐसे तत्वों को प्रमोट करना बंद कर देना चाहिए, ऐसे लोगों को बढ़ावा नहीं देना चाहिए। नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे कुछ नहीं बोलेंगे। हाँ, मोदी जी और एलविश के पीछे पड़ गए वो, उसको ऐसे लोग नहीं दिखते हैं। एलविश के जो है हकलाने पे तुतलाने पे मजाक उड़ा लेगा कि पकड़ लिया पकड़ लिया। कौन से एजुकेटेड लोग जो है किसी की डिसेबिलिटी का मजाक उठा दे उड़ाते हैं कि भाई वो जो है अच्छे से बोल नहीं पाता है। मैंने नहीं देखा, ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में मैंने ऐसे लोग नहीं देखे जो किसी के जो है भाई हकलाने पर उसका मजाक उड़ाएंगे, पकड़ लिया पकड़ लिया। सॉरी, आप यहाँ पे पढ़े लिखे नहीं दिख रहे हो, ठीक है। आप वही जो है वही टॉक्सिक जो फैंस रहते हैं, और आपके फैंस जाकर एलविश को बुली करते हैं कि तुतला पकड़ लिया पकड़ लिया। ये पढ़े लिखे लोग ये सब करते हैं। हाँ, आपने भाई रिप्लाई किया क्योंकि आप पे एलिगेशंस लगाए तो ठीक है, बट ये किसी का मजाक उड़ाना पकड़ लिया पकड़ लिया करके ये क्या बात हुई। तो dhruv rathee भैया की भी आवाज़ नहीं उठती है इसके लिए, ठीक है। बाकी उनके पास टाइम ही टाइम है, एलविश पे तीन चार वीडियो बना देंगे, ये सब के लिए टाइम है, लेकिन ऐसे लोगों के लिए ना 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 नहीं बनाएंगे भैया जी ना। और अब ड्रामा क्वीन पायल जी कहती है कि वो जो है डिवोर्स ले लेगी। अगर तू डिवोर्स ले अरमान से ना तो मैं अपना चैनल डिलीट कर दूंगी उसी दिन। मैं जो यहाँ पे खुले में बोल रही हूँ कि मैं अपना चैनल डिलीट करूंगी अगर ये पायल डिवोर्स ले अरमान से, तो कभी नहीं लेंगी। ये ना सिंपथी लेने के लिए गैसलाइट कर रही है ऑडियंस को कि अरे आप लोग तो जो है हमें ऐसे कमेंट करते हो, मुझे मैं तो परेशान हो गई हूँ। अरे तो मत वीडियोस अपलोड कर, चैनल बंद कर दे। किसी ने जो है तुझे कसम दे रखी कि वीडियोस अपलोड कर, एहसान कर रही है समाज पे। हाँ, ऐसा कोई एहसान तो नहीं कर रही ना वीडियोस अपलोड करके। अरे भाई हद होती है, उल्टा ऑडियंस को जो है भाई ऐसा फील करा रही कि आप बहुत जो है बुरा कर रहे हो कमेंट कर करके। क्यों ना करें, तुम लोगों ने कोई तारीफ करने वाला काम किया है। यहाँ पे मैं दाद दूंगी peepoye की, जिन्होंने भी जो है इस आदमी के लिए वीडियोस बनाए हैं और इसको क्रिटिसाइज़ किया है। क्रिटिसाइज़ किया उन्होंने भी भाई यही बोला था कि ऐसे लोगों को बढ़ावा नहीं देना चाहिए। बहुत सारे लोगों ने आवाज़ उठाई, लेकिन तीन चार रोस्टर जिनके मिलियंस में सब्सक्राइबर है जो कि पीछे पड़ जाते हैं बेचारे रीलर्स के, जो कि ऐसा कुछ नहीं बनाते, अपना खाली सिंपल सा जो है रील होता है उनका, वहाँ पे कीड़े ढूंढते हैं, लेकिन इस आदमी में उनको कोई बुराई नहीं देखती। और ये आदमी दूसरों को जज करता है, ठीक है। अदनान को ये बोलकर जज कर रहा था कि अदनान जो है उसे ने तो बहुत, उसे तो मारा गया है, फिर कटारिया के ऊपर तो ये है। अपना भी तो बता तेरे पे क्या है, अपना भी तो बता। हाँ, ये इतना मतलब ऐसा दिखा रहा है कि ये एकदम साफ सुथरा है। हाँ, शुरू शुरू में इसने ऐसा दिखाया था कि रणवीर शौरी के बारे में ये नहीं जानता है, रणवीर शौरी कौन है इसको नहीं पता था। लेकिन जैसे उसको पता चलना चलने लग गया ना कि भाई रणवीर शौरी जो है वो तो एक बहुत बड़े एक्टर है और अभी जो है वो बेरोजगार है। रणवीर शौरी भी कुछ कम नहीं है, ठीक है। रणवीर शौरी जो है उनका ऐसा है कि जो उनके साथ अच्छा है वो अच्छा है, बाकी बुरा है। रणवीर शौरी ने सना मकबूल को भाई परेशान करके रख दिया था जब वो कैप्टन थी तब। सब लोग ये अरमान और रणवीर उसके पीछे पड़ गए कि भाई मकबूल मकबूल मकबूल। इतनी ज़्यादा वो डिसरिस्पेक्ट करता है मकबूल की, और बदले में मकबूल जब अपने डिफेंस में कुछ बोले तो रणवीर जी से सहा नहीं जाता। तो रणवीर और अरमान जो है भाई इसलिए तो दोस्त है आपस में कि उनको खाली बोलना आता है, झेलना नहीं आता है बिल्कुल भी ना। तो ये आदमी जो है वो और इसकी बीवी जो कि दूसरी औरत है जिसने खुद की दोस्त का घर जो है बर्बाद कर दिया, ये दूसरों को जज करते हैं। यार यार मुझे ना विशाल ही अच्छा नहीं लगता यार, यार तुमने ना ऐसा नहीं बोला था, तुमने ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। मैडम आप भूल गई, आप भूल गई मैडम, आपने भी डोरे डाले थे अपनी जो है सहेली के पति पे। आप ये कहानी तो बहुत इजीली झूठी झूठी बोल रहे आठ दिन में, ना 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 आठ दिन में कुछ नहीं हुआ था, बहुत लंबी कहानी है जो कि मुझे नहीं बतानी है, बट आठ दिन में कुछ नहीं हुआ था। और आप अभी जो है दूध की धुली बुन रहे हो, यार ये जो अच्छा नहीं था, मुझे नहीं अच्छा, मुझे कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा। आपके वीडियोस पड़े जहाँ पे आपके पति रिकॉर्ड कर रहे हैं वीडियो और आप बुड्ढों के साथ नाच रही हो ऐसे ऐसे करके, वाह सही है। लेकिन अभी नेशनल टेलीविजन पे है ना, तो एकदम ऐसा दिखना है कि भाई नहीं नहीं मैं तो बहुत अच्छी हूँ वगैरह वगैरह। शुरू शुरू में ना बिग बॉस जब शुरू हुआ था ना तब अरमान ये बोला था तुझे भी तो मैंने ऐसे ही पटाया था, ऐसी ऐसी चीप लैंग्वेज वो यूज़ कर रहा था। लेकिन धीरे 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 जब रणवीर के साथ रहने लगा तब जो है थोड़ा अभी दूसरों को जज कर रहा है कि भाई तूने इसको सुना था, तूने इसको सुना था। अरे भाई उन सब ने अपने दम पे किया, किसी ने दो दो बीवी और तीन पाँच छः बच्चे पैदा कर करके कुछ नहीं करा है, ठीक है। और आप कोई महान नहीं बन जाते हो, आपके कुकर में कैसे है सबको पता है। तो ऐसे लोग जो है किस मुंह से बाकियों को जज करते होंगे मुझे समझ नहीं आता। और ऐसे लोग के फैंस भी है, ये सुनकर तो भाई मुझे और बुरा लगता है, और बुरा लगता है भाई कि हम किस दिशा में जा रहे हैं। आज मैंने जब एक रील देखी ना, मेरा सच में मुझे मेरा बीपी लो हो गया एकदम कि भाई कैसे लोगों को, कैसे गुंडे मवाली क्रिमिनल लोगों को हम जो है ग्लोरीफाई करने लग गए और हम किस दिशा में जा रहे हैं। और होस्ट को भी जो है सख्त मना कर देना चाहिए। सोचिए सलमान खान ने क्यों नहीं होस्ट किया, भाई होस्ट को भी मना कर देना चाहिए कि ऐसे आदमी को अगर आप लाओगे शो में मैं नहीं होस्ट करूंगा। सलमान खान ने तो प्रियंका जग्गा म्यूज जो थी वो बहुत बदतमीज थी और लड़कियों के बारे में बहुत घटिया बोलती थी, बहुत गंदा बोलती थी। सलमान खान ने बोला कि अगर ये औरत इस शो में रही मैं ये शो नहीं करूंगा। तो ये होती है डिग्निटी। होस्ट को भी मना कर देना चाहिए कि भाई ऐसा जिस जिस आदमी पे इतना बड़ा ना, सब बोलते हैं कि अरे प्रूफ होगा तब मानेंगे।
एक केसेस नहीं है, बहुत सारे केसेस है, ठीक है? एक केस होता। और क्या प्रूफ क्या प्रूफ होगा भाई? क्या प्रूफ होगा? कोई भी जो माइनर लड़की वो कभी भी चाहेगी, उसके पेरेंट्स चाहेंगे कि भाई वो सामने आ जाए, उसकी आइडेंटिटी लीक हो जाए। हाँ ऐसे ऐसे लोगों का क्या भरोसा? अच्छा पायल जी की हिम्मत देखो, देबीना ने ये बोला कि भाई हम कैसे लोगों को बिग बॉस जो है अपने शो में ला रहा है तो बोल रही है कि देबीना जो है उस उस पर भी तो बातें करी गई थी, उसने मुस्लिम से शादी की थी, उसने मुस्लिम से शादी की थी, उसके पति की दो बीवियां नहीं थी, उसके पति पे केस नहीं लगा था माइनर के, ठीक है? तो ये जो बातें करती हो दूसरों को तुरंत जज करने आ जाते हो कि इस पे भी ये था, उस पर भी वो था, किसी ने भी तुम्हारे पति जैसा ट्रैक रिकॉर्ड किसी के पति का नहीं था, ठीक है? उसकी दो बीवियां नहीं है या वो कोई क्रिमिनल नहीं है जैसे तुम्हारा पति है। तो किस मुंह से ये लोगों को जज करते होंगे भाई? और ऐसे लोगों से जो सभ्य घर के लोग होते हैं, जितने भी क्रिएटर्स हैं उनको भी मैं हाथ जोड़ के विनती करूंगी, ऐसे लोगों से कोलैब मत करो। बाहर में गए चंद व्यूज, बाहर में गई रिच, ऐसे लोगों से मिलो ही मत, मैं तो बोलती हूँ। ये दीपक चौरसिया ने बिल्कुल सही किया था। दीपक चौरसिया सर जो है ना, जब ये बोल रहा था कि सर मेरे घर जो है आने के लिए लाइन लगती है कि भाई तेरे घर कौन आएगा, दीपक चौरसिया सर ने बोला कि तुम जैसे लोगों के घर आना पसंद कौन करेगा, तू चाहे शीश महल खरीद ले, तेरा जो है घर पूरे इंडिया में सबसे अनोखा क्यों ना हो, कोई नहीं, कोई सभ्य जो घर का इंसान है वो आना पसंद नहीं करेगा तेरे जैसे लोगों के घर। तो ऐसे लोगों को बॉयकॉट करना चाहिए भाई, कैंसिल कल्चर इंडिया में भी आना चाहिए, ऐसे लोगों को तो कैंसिल ही कर देना चाहिए। सच में मुझे बहुत बुरा लग रहा है कि ऐसे लोगों को फेम मिल रही है, ऐसे लोग जो है दूसरों को जज कर रहे हैं कि भाई उसका तो वो था, उसका तो वो था। एक्सक्यूज मी, अपने आप को तो देखो पहले कि तुम लोगों ने ये जो फेम बटोरी है क्या करके बटोरी है, हाँ किस कीमत पे, क्या करके। ऐसे लोग हमारी यंग जनरेशन को बिगाड़ने का काम करते हैं कि भाई दो दो बीवियां रखो, इजी फेम मिल जाती, इजी मनी, मजे ही मजे। ये ये लोग, ऐसे लोग ना समाज का गंध है एक तरी, तरीके का, ये कूड़ेदानी में होने चाहिए, ना कि इसको जो है सर पे ताज बनाकर पहनना चाहिए, जो कि अफसोस हाल फिलहाल में हो रहा है। नेशनल टेलीविजन पे आ रहे हैं लोग और ऐसे लोग दूसरों को जज कर रहे हैं। विडंबना देखिए, ऐसे आसुरी प्रकृति के लोग जो है दूसरों को जज कर रहे हैं कि भाई उसका तो ये था, उसका तो वो था। अरे तुम हो उस काबिल कि तुम किसी और को जज कर सको? हाँ, तुम्हारे कांड देखे तुमने? पहले अपने आप को देखो आईने में कि तुम्हारे क्या कर्म कांड है, ठीक है, बाकियों को बाद में जज कर लेना। बस यही रिक्वेस्ट है कि ऐसे लोगों को एंटरटेन ना करें, ना ही ऐसे लोगों का कंटेंट कंज्यूम करें, क्योंकि ऐसे लोगों का कंटेंट देखने में भी ना दिमाग में गंध आती है, तो प्लीज़ अवॉइड ही करना। मैं एकमात्र ये ऐसा क्रिएटर है जिसको मैं देखने तक का आप लोगों को मना करूंगी कि मत देखो ऐसे लोगों को, ना इसको ना इसकी बीवियों को मत देखा करो प्लीज़, हाथ जोड़ के विनती करती हूँ मैं। फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।